हेलो दोस्तों, New Lakshya Academy में आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों आज का जो हमारा टॉपिक है प्रॉफिट लॉस एंड डिस्काउंट है। ये जो आपका टॉपिक है ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है। New Lakshya Academy का प्रयास रहा है कि भाई सभी बच्चों तक आसानी से और इजी वे में पूरा का पूरा चैप्टर मैथ का पहुँचे और उससे जो है सारे बच्चे क्या करें, उससे आप प्रैक्टिस करें, इस वीडियो को देखें और लाइक एंड सब्सक्राइब करें। आज का जो टॉपिक है प्रॉफिट एंड लॉस डिस्काउंट, इस, इस टॉपिक को मैं सबसे पहले आपको इसके बेसिक बताऊंगा कि भाई ये टॉपिक होते क्या हैं, इसके कौन-कौन से टर्मिनोलॉजी है, कि कौन-कौन से टर्म होते हैं, क्या होते हैं। बिल्कुल बेसिक से जीरो, जीरो लेवल से स्टार्ट करवाऊंगा। पहले बेसिक बताऊंगा, फिर जो है आपको इस टॉपिक के क्वेश्चन प्रैक्टिस करूंगा, करवाऊंगा। आइए शुरू करते हैं। Profit and loss, profit, profit and loss, लाभ और हानि, लाभ और हानि। सबसे पहले अगर मैं आपसे पूछूं कि भाई सीपी क्या होता है, सीपी, तो सीपी इसका मतलब होता है कॉस्ट प्राइस। कॉस्ट प्राइस जो आपका कॉस्ट प्राइस होता है इसको हम क्रय मूल्य, क्रय मूल्य या इसको हम लागत मूल्य भी बोलते हैं, लागत मूल्य। ये अगर मैं आपसे पूछूंगा भाई एसपी क्या होता है, तो एसपी होता है आपका सेलिंग प्राइस, सेलिंग प्राइस, इसको हम बोलते हैं विक्रय मूल्य, विक्रय मूल्य। अगर मैं आपसे पूछूंगा कि भाई प्रॉफिट होता कैसे है, तो आप बोलोगे प्रॉफिट क्या होता है कि अगर किसी भी चीज़ को सीपी से ज़्यादा मैं बेच दूं, यानी कि एसपी की वैल्यू क्या होगी, एसपी माइनस क्या होगा, सीपी, ये आपका क्या होता है, प्रॉफिट होता है। अगर मैं आपसे पूछूंगा कि लॉस क्या होता है, तो ये आपका लॉस होता है, लॉस होता है सीपी माइनस में एसपी, सीपी माइनस में एसपी। अगर यहीं से आपसे पूछूंगा कि प्रॉफिट परसेंटेज, प्रॉफिट परसेंटेज की वैल्यू क्या होती है, प्रॉफिट परसेंटेज, तो प्रॉफिट परसेंटेज की वैल्यू होती है, यानी आपसे पूछ, आपको अगर एग्जाम में दिया गया भी भाई प्रॉफिट परसेंटेज निकालो, तो आप बोलोगे कितने का प्रॉफिट हो रहा है, कितने का प्रॉफिट हो रहा है, अपॉन में क्या आएगा, सीपी इंटू में हंड्रेड परसेंट। अगर मैं आपसे पूछूंगा कि लॉस क्या होगा, तो आप बोलना लॉस परसेंटेज क्या होता है, कितने का लॉस हो रहा है, यानी आप जो है कितने का लॉस हो रहा है आपको, अपॉन में क्या आएगा, सीपी इंटू में हंड्रेड परसेंट। ये आ गया आपका, ये हो गया।
फिर मैं आपको बताऊंगा इसी के अंदर सबसे पहले ये तो एक हो गया। फिर मैं दूसरा चीज़ बता रहा हूँ आपको कि मार्केट प्राइस, ये आपका पॉइंट वन था, ये आपका क्या है पॉइंट टू। देखो पहले एग्जाम्पल से समझाऊंगा कि भाई मान लो कि सीपी कितना है, सीपी कितना है हंड्रेड है। अब ये सीपी हंड्रेड है, आपने किसी चीज़ को बनाया एक हंड्रेड रुपये में, आपने इसको इसका, इसका जो है इस पर आपने क्या कर दिया, एमपी लगा दिया। एमपी का मतलब क्या होता है कि आपने जैसे कोई चीज़ बनाई है सौ रुपये का, उस पर आपने क्या किया, बीस रुपये ऐड करके बीस रुपये का स्टिकर चिप, बीस रुपये आपने ऐड कर दिया और एक सौ बीस रुपये जो है इसका क्या बना दिया आपने, मार्केट प्राइस। तो अगर मैं आपसे पूछूंगा ये बीस क्या है, तो इसको बोला जाता है ये आपका बीस क्या है, तो आप बोलोगे इसको क्या, क्या बोलते हैं, मार्कअप। मार्कअप कितने का हुआ है, तो आप बोलोगे बीस रुपये का। मार्कअप निकालते कैसे हैं, तो मार्कअप निकालने का फॉर्मूला क्या होता है, तो आप बोलना कि एमपी में से मार्केट प्राइस में से अगर आप सीपी घटा दो तो आपका क्या आ जाएगा, मार्कअप आ जाएगा। अगर मैं आपसे पूछूंगा कि market markup percentage, markup, markup percentage कैसे निकालते हैं, तो ये आपका होता है कितने का मार्कअप हुआ है, कितने का मार्कअप किया गया है उस वस्तु पर, कितने का मार्कअप अपॉन में क्या आएगा, सीपी इंटू में कितना आएगा, हंड्रेड परसेंट। ये आपका हो गया मार्कअप परसेंटेज निकालने का फॉर्मूला। मार्कअप क्या होता है, तो मैं आपको समझा रहा हूँ। मार्कअप का मतलब क्या होता है कि कोई भी चीज़ आपने कितने का बनाया है, सौ रुपये का बनाया है, उस पर आपने क्या किया, बीस रुपये ऐड कर दिया। बीस रुपये ऐड करने पर आपने उसको जो है मार्केट में बेचने के लिए, यानी आपने मार्केट प्राइस कितना रख दिया, एक सौ बीस रुपये है, यानी आपने सौ रुपये का बनाया, उस पर आपने बीस रुपये का क्या कर दिया, मार्कअप दे दिया। और उस अब वो मार्केट में वो चीज़ कितने की बिकेगी, एक सौ बीस रुपये की बिकेगी। यानी मार्कअप आपने कितने का किया है, बीस रुपये का किया है। यानी मार्कअप क्या होता है, आप बोलना है एमपी में से अगर आप सीपी घटा दो, यानी मार्केट प्राइस में से अगर आप कॉस्ट प्राइस घटा दोगे तो आपका क्या आएगा, मार्कअप आ जाएगा। अगर मार्कअप परसेंटेज निकालना है तो आप कैसे निकालोगे, मार्कअप, मार्क अपॉन में कितने का मार्कअप किया गया है, कितने का मार्कअप किया गया, अपॉन में क्या आएगा, सीपी इंटू में हंड्रेड परसेंटेज, ये आ गया मार्कअप। यहां से तीसरी पॉइंट मैं आपको समझा रहा हूं, पॉइंट नंबर थ्री, पॉइंट नंबर थ्री। यहां से पहले मैं आपको एक और चीज समझा रहा हूं कि अगर आपको एग्जाम में पूछा जाएगा कि भाई प्रॉफिट, प्रॉफिट, प्रॉफिट निकालने का एक फॉर्मूला और बता रहा हूं, प्रॉफिट परसेंटेज निकालने का, तो आप बोलना एम माइनस में डी, एम माइनस में डी माइनस में एम इंटू डी अपॉन में क्या आएगा, हंड्रेड परसेंटेज। ये आपका प्रॉफिट निकालने का एक फॉर्मूला है, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये है क्या, देखो एम का मतलब क्या हो गया, मार्कअप, यानी कितने का मार्कअप किया गया। डी का मतलब क्या आपका डिस्काउंट है। तो इस तरीके से एम माइनस में डी माइनस में M, M into D upon में हंड्रेड परसेंटेज, ये आपका प्रॉफिट यहाँ से आपका क्या आ जाएगा, डायरेक्ट प्रॉफिट परसेंटेज आ जाएगा। कब, जब आपको मार्केट दे, मार्केट मार्कअप परसेंटेज दे रखा है, डिस्काउंट परसेंटेज दे रखा है, तब आपसे अगर पूछा जा रहा है कि भाई प्रॉफिट परसेंटेज कितना होगा, तो आप इस, इस रिलेशन को आप डायरेक्ट यूज कर सकते हो और आपका आपका जो है आंसर आराम से आ जाएगा और भी जल्दी आ जाएगा। तीसरी थर्ड पॉइंट मैं आपको समझा रहा हूँ कि जैसे आपने कोई चीज़ क्या किया है, जैसे कि आपने एक वर्ड सुना होगा एमपी। एमपी का मतलब क्या होता है, एमपी बोले, एमपी बोले, एमपी का मतलब होता है market price, market price, market price. इसी को हम क्या बोलते हैं, लिस्ट प्राइस, लिस्ट प्राइस। यानी आप इसको हिंदी में क्या बोलते हो, मार्केट प्राइस का मतलब क्या होता है कि भाई, या लिस्ट प्राइस का मतलब क्या होता है, तो इसको हम बोलते हैं अंकित मूल्य, इसको बोलते हैं अंकित मूल्य, या इसी को आप बोल सकते हो लिस्ट प्राइस का मतलब होता है सूची, सूची मूल्य। बात एक ही है, एक ही है। जैसे कि आपने मार्केट में देखा होगा कि भाई कोई चीज़ है, मान लो एमपी, किसी चीज़ की जो है मार्केट प्राइस कितनी है, मान लिया कि भाई सौ रुपये है मार्केट, यानी आप मार्केट गए और आपने कोई चीज़ खरीदने की सोची, तो खरीदने की सोची है तो आपने देखा होगा कि उस पर स्टिकर लगी हुई, मान लो कि सौ रुपये की स्टिकर लगी हुई है, फिर वो क्या करता है, आप बोलोगे भाई डिस्काउंट दो, तो अगर मान लो कि वो बीस रुपये का डिस्काउंट दे रहा है, तो बीस रुपये का क्या कर रहा है, डिस्काउंट दे रहा है, तो ये बताओ वो, वो जो है वो दुकानदार कितने का बेच रहा है, यानी बेच रहा है, यानी कि अस्सी का क्या हो गया, अस्सी का बेच रही है, आपका क्या आ गया एसपी। तो यहाँ से आपको एक वर्ड समझ में आएगा कि भाई डिस्काउंट, डिस्काउंट कैसे निकालते हैं, तो आपने, आप बोलोगे कि डिस्काउंट जो है, डिस्काउंट का फॉर्मूला कैसे होता है, अगर आप, आप एमपी में से एसपी घटा दोगे तो क्या आ जाएगा आपका, डिस्काउंट आ जाएगा, डिस्काउंट की वैल्यू आ जाएगा। अगर मैं आपसे पूछूँगा कि डिस्काउंट परसेंटेज कैसे निकालेंगे, डिस्काउंट परसेंटेज, तो ये आपका जो डिस्काउंट परसेंटेज होता है इसको हम ऐसे निकालते हैं कि भाई कितने का आपने, आपको डिस्काउंट दिया जा रहा है, कितने का डिस्काउंट दिया जा रहा है, अपॉन में, अपॉन में एमपी। जो आपका डिस्काउंट होता है, याद रखना जो डिस्काउंट होता है, डिस्काउंट हमेशा जो कैलकुलेट किया जाता है वो हमेशा market price, market price MP पर कैलकुलेट किया जाता है, डिस्काउंट इंटू में हंड्रेड परसेंट। ये हो गया। अगर ये हो गया, अगर मैं आपसे पूछूँगा भाई एसपी कैसे निकालते हैं, एसपी, एसपी सेलिंग प्राइस कैसे निकालते हैं यहाँ पर, तो आप बोलना है एमपी में से अगर मैं डिस्काउंट घटा दूँ, क्या घटा दूँ, डिस्काउंट, तो यहाँ पर क्या आ जाएगा आपका, अगर आप मार्केट प्राइस में से डिस्काउंट घटा देंगे तो क्या आ जाएगा आपका, सेलिंग प्राइस आ जाएगा। ये सारे के सारे कंसेप्ट क्या है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना इसका, इसका ये हो गया।
नेक्स्ट कंसेप्ट, नेक्स्ट कंसेप्ट, अगर मैं आपसे पूछूंगा कि फोर्थ पॉइंट, अगर मैं आपसे पूछूंगा कि सक्सेसिव डिस्काउंट क्या होता है, सक्सेसिव डिस्काउंट, ये भी आपको जो है ऐसे क्वेश्चन भी आपको एग्जाम में देखने को मिलेगा। ये क्या होता है? Successive discount. Successive discount का मतलब क्या होता है? क्रमागत छूट। इसको क्या बोलते हैं? क्रमागत छूट। ये क्रमागत छूट क्या होता है? ये आपका है सक्सेसिव डिस्काउंट। सक्सेसिव डिस्काउंट को बोलते हैं क्रमागत, क्रमागत छूट। एग्जाम्पल के लिए जैसे कि आपको दे रखा है, जैसे कि आपने कोई चीज़ खरीदी है, मान लो कोई चीज़ किसी वस्तु की जो है प्राइस है मान लो हंड्रेड, हंड्रेड, पहले आपको इसने डिस्काउंट दिया कि भाई बीस परसेंट का डिस्काउंट दिया, क्या दिया है? बीस परसेंट का डिस्काउंट दिया है। फिर आपको क्या दिया है, मान लो कि बीस परसेंट का डिस्काउंट दिया है, ठीक है। फिर मान लो कि यहाँ पे कुछ वैल्यू आएगा, फिर क्या होगा, इस पर भी आपको एक और डिस्काउंट दे रहा है, यानी डिस्काउंट पर डिस्काउंट देना क्या कहलाता है? डिस्काउंट पर डिस्काउंट। मान लो कि यहाँ पर कितना दिया, दिया जा रहा है, दस परसेंट का डिस्काउंट, तब वो जो है आपका क्या आएगा, यहाँ पर क्या आएगा, सेलिंग प्राइस। यानी कि मैं आपको बता रहा हूँ कि सक्सेसिव डिस्काउंट क्या होता है। सक्सेसिव डिस्काउंट का मतलब होता है कि जो लगातार छूट दी जा, छूट दी जा रही है। यहाँ पर देखो जैसे बीस परसेंट का छूट दिया, फिर दस परसेंट का छूट दिया, यानी जो लगातार किसी वस्तु पर लगातार छूट दी जा रही है उसको क्या बोलते हैं हम, सक्सेसिव डिस्काउंट। अगर आपको सक्सेसिव डिस्काउंट पेपर में जल्दी निकालना है तो मैं आपको एक फॉर्मूला बता रहा हूँ। ये आपका होता है X plus Y, X plus Y minus में एक्स वाई अपॉन में कितना, हंड्रेड परसेंट। ये आपका क्या है, सक्सेसिव डिस्काउंट। जब दो सक्सेसिव डिस्काउंट दे रखा होगा तब आप कैसे निकालो, तो इस फॉर्मूले का यूज करके जल्दी से निकाल सकते हो। या आप क्या कर सकते हो, अगर आप इससे नहीं निकालना चाहते तो आप रेशियो मेथड भी लगा सकते हो। कौन सा मेथड, रेशियो मेथड से भी सवाल को कर सकते हो। ये आपका इस चैप्टर का क्या हो गया, बेसिक। पहले आप लोग इस चैप्टर के बेसिक को अच्छे से समझोगे, उसके बाद आप क्वेश्चन की प्रैक्टिस करोगे। बेसिक हो गया, आप स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर वन दे रखा है कि a trader sells an article for four four twenty five, four hundred twenty five and losses. उसको लॉस कितने का हो रहा है, पंद्रह परसेंट का लॉस हो रहा है। At what price in should he sell the article to earn five percent, यानी उस वस्तु को कितने में बेचा जाए, कितने में सेल किया जाए ताकि उसको पाँच परसेंट का क्या हो, प्रॉफिट हो। देखो सबसे पहले आपको क्या दिया है, लॉस। लॉस कितने का हो रहा है, तो आप बताओगे कि जो लॉस हो रहा है पंद्रह परसेंट का, पंद्रह परसेंट का क्या हो रहा है लॉस, पंद्रह परसेंट की वैल्यू कितनी होती है, तीन बटे में बीस।
यानी कि लॉस हो रहा है तो लॉस हो रहा है तो माइनस, यानी कि जो आपका स्टार्टिंग में क्या होगा 20 रेशियो से कितना होगा, देखो पहले स्टार्टिंग में कितना है 20 रेशियो, कितने का लॉस हो रहा है 3 का, तो कितना होगा 17 रेशियो, यानी कि यहाँ पर आपका सीपी, ये आपका सीपी से क्या आ गया एसपी, ये हमेशा क्या होता है आपका सीपी होता है, सीपी सीपी यानी सीपी पर कितने का लॉस हो रहा है 3 का लॉस हो रहा है। तो आप जो है अगर कोई चीज़ 20 का खरीद के ला रहे हो उस पर 3 का घाटा हो रहा है तो कितने का आप बेचोगे 17 का। ये हो गया। आपको क्या दे रखा है सेल्स, यानी कि उसको कितने का बेचा जा रहा है 425 का, यानी कि सीधा सीधा आपको दिख रहा है कि भाई 425, यानी कि 17 रेशियो के वैल्यू कितना आ रहा है, 17 रेशियो के वैल्यू कितना दिया आपको 425, कितने बार में कटेगा, तो सीधा सीधा अगर आप 17 को 25 से मल्टीप्लाई कर दो, 17 को 25 से मल्टीप्लाई करोगे इस तरीके से, 17 को 25 से। अब देखो इसको मल्टीप्लाई कैसे करना है, तो सबसे पहले आप ऐसे कर लो कि भाई इसको ऐसे कर लो, आप ऐसे कर सकते हो 20 20 25 है तो मैं इसको ऐसे लिख लूँगा कि 20 माइनस में 5 ऐसे कर लूँगा, तो सीधा सीधा कितना आ जाएगा, इसको मल्टीप्लाई करोगे तो कितना आ जाएगा, अगर आप 17 को पहले 20 से करो, 17 दूना चौंतीस, तीन सौ ये आ गया, यानी कि 300 कितना आ गया, तीन सौ चालीस प्लस में इधर कितना बच गया 5, सत्तर पच्चीस पिचासी, तो सीधा सीधा आ गया 5 8 यानी कि 4, यानी सीधा सीधा कितने बार में कट रहा है 25 टाइम्स में कट रहा है, यानी 17 एक रेशियो की वैल्यू कितना आ गया 25, तो यहाँ से आप क्या निकाल सकते हो सीपी इंटू में 25। आप देखो इसको मल्टीप्लाई कैसे करना है, पहले आप देखो मल्टीप्लाई करोगे कितना, ये सीधा सीधा आ गया 500, यानी कि सीपी कितना आ चुका है आपका 500। एक बात ध्यान रखना, कभी भी कभी भी जो आपका सी जो आपका प्रॉफिट या लॉस हमेशा किस पर कैलकुलेट करते हैं, सीपी पर करते हैं। डिस्काउंट किस पर कैलकुलेट करते हैं, एमपी पर, यानी कि मार्केट प्राइस पर करते हैं। इस इस पॉइंट का ध्यान रखना। ये हो गया आपका, यहाँ से क्या आ गया सीपी। फिर बाद में क्या हो रहा है कि पाँच परसेंट का क्या हो रहा है प्रॉफिट, पाँच परसेंट, पाँच परसेंट की वैल्यू कितनी होती है, तो पाँच परसेंट की वैल्यू होती है एक बटे में कितना बीस, प्रॉफिट हो रहा है, प्रॉफिट यानी कि प्लस, यानी कि जो आपका रेशियो क्या आएगा सीपी से, सीपी से एसपी का रेशियो कितना आएगा, तो आप बोलोगे बीस रेशियो से कितना हो जाएगा प्रॉफिट हो रहा है इक्कीस रेशियो, यानी कि जो आपका ये है सीपी दे रखा है बीस रेशियो, बीस रेशियो की वैल्यू कितनी है, सीपी आपका कितना है पाँच सौ, अभी आपने पाँच सौ निकाला है, यानी कि बीस रेशियो की वैल्यू कितना दे रखा है पाँच सौ, कितने बार में कट रहा है, सीधा सीधा मुझे दिख रहा है पच्चीस टाइम्स, ट्वेंटी फाइव टाइम्स में कट रहा है। तो आपसे क्या पूछा गया है भाई, सेलिंग प्राइस कितना होना चाहिए ताकि उसको कितने कितने का प्रॉफिट हो, पाँच परसेंट का प्रॉफिट हो। एक रेशियो की वैल्यू कितना आ गया पच्चीस, तो इक्कीस रेशियो की वैल्यू कितना आ गया इंटू में पच्चीस, सीधा सीधा आपका आंसर आएगा। देखो मल्टीप्लाई कैसे करना है, अब कुछ बच्चे क्या करेंगे कि बिल्कुल कैलकुलेट करने लग जाएंगे, इसको ऐसे मल्टीप्लाई नहीं करना है। देखो आपको पच्चीस है इंटू में क्या है इक्कीस, <coughs> सॉरी, सबसे पहले कैल-, कैसे करो मल्टीप्लाई, देखो इसको आप 20 प्लस 1 मान लो, तो 20 प्लस 1 मानोगे तो कितना आ जाएगा, अगर आप 25 है, 25 को आप 20 से मल्टीप्लाई कर लो तो कितना आ गया, 500, 500 आ गया। फिर कितना बचेगा, एक बच गया, यानी 25 बन जा 25, यानी सीधा सीधा 25, यानी कितना आ गया 525। ऐसे मल्टीप्लाई करना है जल्दी से, तो इसका राइट आंसर क्या हो गया, 525, ऑप्शन डी आपका क्या है, सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन आपको दे रखा है कि a trader marks his good at 60% and above the cost price and allow a discount of 25%, what is the gain percentage. देखो यहाँ पर गेन परसेंटेज निकालना है, यानी कि प्रॉफिट परसेंटेज निकालना है। मैं अभी आपको एक कंसेप्ट समझाया था कि अगर मार्कअप परसेंटेज दे रखा हो, क्या दे रखा हो, मार्कअप परसेंटेज। अगर आपको दे रखा है markup percentage, markup percentage, markup percentage कितना दे रखा है, 60% दे रखा है, 60%। उसके बाद आपको क्या दे रखा है, discount, allow, allows a discount of 25%। Discount कितना दे रखा है, डिस्काउंट आपको दे रखा है 25%, यानी कि ये आपका होगा 25% डिस्काउंट दे रखा है, डिस्काउंट। तो मैंने आप, आपसे क्या पूछा जा रहा है कि गेन परसेंटेज यानी प्रॉफिट परसेंटेज क्या होगा। तो मैंने आपको बताया था कि इस टाइप के क्वेश्चन को आप जल्दी पेपर में कैसे कर सकते हो। अभी बताया था कि भाई अगर प्रॉफिट निकालना, प्रॉफिट परसेंटेज निकालना तो इसके लिए फॉर्मूला होता है एम माइनस में डी माइनस में एम इंटू डी अपॉन में क्या, 100 परसेंटेज। ये आपका फॉर्मूला है, डायरेक्ट प्रॉफिट आ जाएगा। अब देखो एम कितना है, मार्कअप कितना है, 60, 60 माइनस में 25 माइनस में 60 इंटू में 25 अपॉन में कितना आ गया, 100 परसेंटेज, या आपका आ गया 100 परसेंटेज। देखो अगर इसको करोगे ये किससे कटेगा, 25 से कम 25, ये 4 बार कट जाएगा, सीधा सीधा कितना आ गया 15, ये कट गया। अब देखो 60 में से पहले आप सीधा सीधा क्या घटा लो, 25। अगर आप 60 में से 25 घटाओगे तो कितना आएगा, 35। ये आपका कितना आ गया 35। 35 में से आप फिर कितना घटाओगे, 15। तो सीधा सीधा आंसर कितना आ रहा है ये बताओ पहले। तो सीधा सीधा आंसर आपका कितना आ रहा है, 25%। सीधा सीधा, हाँ, सॉरी, अगर देख 35 है, 35 में से 15 आप घटा दोगे तो कितना आ जाएगा, 20%। इसका क्या हो जाएगा, 20% इज द राइट आंसर। ये आपका ऑप्शन क्या हो गया, सी सही हो गया। तो आप देख रहे हो ना इस सवाल को क्या है, ये सवाल आपका इंपॉर्टेंट है, तो इस सवाल को आप जल्दी कैसे कर सकते हो पेपर में, तो आप इस रिलेशन को याद रखना इस, इस तरीके से कि कब ये लगाना है, जब आपको मार्कअप परसेंटेज दे रखा हो, डिस्काउंट परसेंटेज दे रखा हो, अगर आपसे प्रॉफिट पूछ रहा है प्रॉफिट परसेंटेज, इसको, इसका यूज करके आप जल्दी से आंसर निकाल सकते हो।
नेक्स्ट क्वेश्चन, हाँ ये आपको ये दे रखा है the single discount equivalent to to two successive discount, discount of 20%, यानी सक्सेसिव डिस्काउंट दे रखा है, क्रमागत छूट दे रखा है। कितने का? पहले आपको किसी चीज़ पर 20% का दे रखा है, फिर आपको क्या दे रखा है, 15% का छूट दे रखा है। आपसे पूछा गया है भाई इक्विवेलेंट, यानी इन दोनों का, यानी प-, 20% और 15% जो है दो सक्सेसिव डिस्काउंट दे रखा है। आपसे पूछा गया भाई इनका सिंगल डिस्काउंट इक्विवेलेंट डिस्काउंट निकालना है। तो सीधा सीधा आपको फॉर्मूला बता चुका हूं मैं कि भाई क्या कैसे लगाओगे, एक्स प्लस वाई माइनस में एक्स वाई अपॉन में कितना आएगा, हंड्रेड परसेंट, हंड्रेड परसेंट आ जाएगा। एक्स प्लस वाई माइनस में एक्स वाई अपॉन में हंड्रेड परसेंटेज। देखो पहले डिस्काउंट कितने का दिया रखा है, 20 का, 20 प्लस में फिर कितने का दे रखा है, 15, 15 माइनस में 20 इंटू में 15 अपॉन में कितना आएगा, 100 परसेंटेज। देखो ये सीधा सीधा कितने बार में कटेगा, 20 से कम 20, ये सीधा सीधा कितने बार में कट गया, 5 बार में कट गया। ये आपका कितना आ गया, 3, 3 आ गया। अब देखो ये आपका कितना हो गया, 20 प्लस में 3, देखो 20 प्लस में 15 कितना हो गया, 35, 35 में से आप 3 घटाओगे तो क्या आंसर आएगा, 32% इज द राइट आंसर इसका हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन आपको दे रखा है कि a seller, a a cell phone was marked at 20% above the cost price and discount दस ऑफ 10% was given on its market price, what is the profit percentage. देखो आपसे पूछा गया कि प्रॉफिट परसेंटेज क्या होगा। सीधा सीधा मैं आपको बता चुका हूँ प्रॉफिट परसेंटेज कैसे निकालते हैं। प्रॉफिट परसेंटेज बराबर ये होता है एम माइनस में डी माइनस में एम इंटू में डी अपॉन में क्या, अपॉन में 100%। देखो मार्केट प्राइस कि, आपको मार्केट प्राइस कितना, मार्कअप कितना दे रखा है, 20% मार्कअप दे रखा है, डिस्काउंट 10%, यानी 20 माइनस में 10 माइनस में 20 इंटू में 10 अपॉन में कितना आएगा, 100। देखो ये डबल जीरो से डबल जीरो कट गया, यानी कितना आ गया ये आपका 10 माइनस में 2, तो सीधा सीधा आपका आ गया, यानी कि 8% इज द राइट आंसर। ऑप्शन कौन सा आपका, डी। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन आपको दे रखा है कि a fruit vendor recovers the cost of 95 oranges by selling 80 oranges, what is the profit percentage. देखो ये क्वेश्चन क्या दे रखा है कि अगर आप जो है 95 ऑरेंजेस, 95 ऑरेंजेस जो है आपके पास है, आपने क्या किया है कि 95 ऑरेंजेस में से आपने क्या किया है कि भाई सेलिंग 80 ऑरेंजेस, यानी कि 95 ऑरेंजेस आपके पास है, उसमें से आपने 80 ऑरेंजेस के जो है बराबर आपने उसको सेल करके पैसे कमा लिए हैं, रिकवर कर लिया है। तो देखो आपको दे रखा है कि 95, 95 यानी आपको दे रखा है सीपी कितना दे रखा है 95, 95 इंटू में सीपी बराबर क्या दे रखा है आपको, कितने का बेच रहा है, सेलिंग प्राइस कितना है 80, यानी 80 इंटू में क्या आ गया आपका एसपी। देखो कट रहा है, सीधा सीधा आप काट लो या भी नहीं काट रहे हो तो रहने दो। देखो अगर काटोगे तो काट लो, देखो 5 से कट रहा है, ये आपका कितना आ गया 16, ये कितने बार में कटेगा पाँच एकम पाँच, पाँच एकम पाँच हो गया, 4 और 9 या उन्नीस, उन्नीस बार में, ठीक है। अब देखो यहाँ से आपका क्या आ गया सीपी से, आप देखो सीपी अपॉन में एसपी का आप रेशियो निकाल लो तो ये कितना आ जाएगा, यानी कि ये आपका 16 हो गया, ये, ये क्या हो जाएगा इसके नीचे, यानी कि एक चीज आप देखोगे कि सीपी कितना है 3 और प्रो एसपी कितना है 19 है, 19 है। तो ये बताओ कि कितने का फायदा हो रहा है भाई, आप कोई भी चीज़ है सोलह, सोलह का खरीद रहे हो, उसको बेच कितने का रहे हो 19 का, तो कितने का फायदा हो रहा है 3 का फायदा हो रहा है, 3 का, यानी 3 अपॉन में सीपी कितना है 16 इंटू में, इंटू में 100%। या आप ऐसे कर लो, देखो मैं आपको बता रहा हूँ इस सवाल को कैसे जल्दी करना है। देखो तीन बट्टे में सोलह आपको इसका परसेंटेज निकालना है। देखो एक बट्टे में सोलह होता है, एक बट्टे में सोलह होता है six point, six point two five percentage. देखो एक बट्टे में सोलह कितना होता है सिक्स पॉइंट टू फाइव परसेंटेज। अगर आप इसको 3 से मल्टीप्लाई कर दो, इसको क्या कर दो 3 से मल्टीप्लाई कर दो, इधर भी आप क्या करोगे 3 से मल्टीप्लाई कर दो, यानी देखो ये तीन बटे में सोलह बन गया, तीन बटे में सोलह, तो इसकी वैल्यू कितनी होगी, इसको मल्टीप्लाई करो तो आप बोलोगे 18.75% इसका क्या हो गया right answer, option number, option क्या है आपका ए सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन ये दे रखा है आपको कि a shopkeeper sold two articles for 9639 each on, on he gain 90%। उसको कितने का फायदा हो रहा है, यानी एक चीज को मतलब एक आर्टिकल को बेच रहा है तो 19% का क्या हो रहा है फायदा हो रहा है। फिर दूसरे आर्टिकल को जो, जो बेच रहा है तो उसको कितने का लॉस हो रहा है 19% का क्या हो रहा है लॉस हो रहा है। आपसे पूछा गया कि फाइंड टोटल प्रॉफिट या लॉस, इस कंडीशन में उसको प्रॉफिट या लॉस होगा। देखो इस सवाल में क्या दे रखा है कि सेलिंग प्राइस, सबसे पहले आप देखोगे सेलिंग प्राइस क्या दे रखा है सेम दे रखा है, यानी हर एक को जो है सेलिंग प्राइस क्या हो गया, यानी हर एक आर्टिकल का सेलिंग प्राइस कितना है इतना है।
इतना है। देखो जब भी सवाल के अंदर, अगर जब भी सवाल के अंदर आपको परसेंटेज दे रखा है, परसेंटेज दे रखा है और आप परसेंट आंसर भी परसेंटेज में पूछ रहा है, तो इस डाटा का यूज करने की जरूरत नहीं है। क्यों? इससे कैलकुलेशन आपका बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा। क्योंकि देखो परसेंटेज दे रखा है, परसेंटेज परसेंटेज दे रखा है, आप, आप आंसर किस में है, परसेंटेज में ही निकालना है आपको, तो आप इस डाटा का बिना यूज करके भी आंसर निकाल सकते हो। देखो एक मैं आपको कंसेप्ट पहले समझा रहा हूँ, इस चीज़ को समझ लो। जब भी अगर आपका क्या सेलिंग प्राइस सेम हो, जब आपका क्या हो सेलिंग प्राइस सेम हो, तो सेलिंग प्राइस सेम है, यहाँ पे देखो पहले कितने का फायदा हो रहा है, उन्नीस परसेंट का क्या हो रहा है, फायदा हो रहा है, और बाद में कितना घ-, कितने का घाटा हो रहा है, उन्नीस परसेंट का क्या हो रहा है, घाटा हो रहा है। अगर जब भी सवाल में अगर सेम सेम परसेंटेज हो, यानी सेम सेम परसेंटेज का मतलब कितना, अगर उन्नीस परसेंट का मान लो उन्नीस परसेंट का फायदा हो रहा है, बाद में उन्नीस परसेंट का घाटा हो रहा है, तो ओवरऑल, ओवरऑल क्या होगा, तो आप बोलोगे ओवरऑल, अगर आपसे पूछा जाएगा ओवरऑल क्या होगा, तो आप बोलना ओवरऑल क्या होगा, घाटा होगा। ओवरऑल क्या होगा, घाटा होगा। इस टाइप के सवाल को आप सॉल्व कैसे करोगे, एक्स स्क्वायर अपॉन में क्या आएगा, हंड्रेड परसेंटेज। ये कब लगाना है, ये कब लगाना है मैं आपको बता रहा हूँ। जब, जब आपको बोला जाएगा कि आर्टिकल का सेलिंग प्राइस क्या है, सेम हो, उसके बाद जो आपको परसेंटेज दे रखा है, ये परसेंटेज ये दोनों क्या हो, सेम हो, यानी कि एक बार क्या हो रहा है आपको फायदा हो रहा है, एक बार क्या हो रहा है, घाटा हो रहा है। तो इस कंडीशन में आप ओवरऑल, अगर आपसे पूछा जाएगा कि भाई ओवरऑल क्या होगा, तो आप बोलना है कि अगर इस कंडीशन में ओवरऑल क्या होगा, घाटा होता है, माइनस होगा, डिस्क, तो आप बोलना माइनस एक्स स्क्वायर अपॉन में हंड्रेड परसेंट। इससे आप जल्दी सवाल को कर सकते हो। कैसे, देखो कितने का हो रहा है, उन्नीस परसेंट, उन्नीस परसेंट, उन्नीस परसेंट, उन्नीस परसेंट का स्क्वायर अपॉन में कितना आएगा, हंड्रेड परसेंटेज। उन्नीस का स्क्वायर कितना होता है, थ्री सिक्स वन, तीन सौ इकसठ अपॉन में कितना हो गया, हंड्रेड परसेंट। देखो यहाँ पे नीचे में कितना, अ, कितना जीरो है, दो है, तो दो के बाद क्या लग जाएगा, डेसिमल, और ओवरऑल क्या हो रहा है, डिस्काउंट। ओवरऑल मतलब कि क्या हो रहा है, ये माइनस का साइन ये इंडिकेट, इंडिकेट कर रहा है कि आपको क्या हो रहा है, लॉस हो रहा है। तो लॉस वाला देखो ये, ये आंसर नहीं हो सकता क्योंकि थ्री पॉइंट सिक्स वन आ रहा है, गेन वाला ऑप्शन नहीं हो सकता, ये भी ऑप्शन नहीं हो सकता। इसका राइट आंसर है थ्री पॉइंट सिक्स वन परसेंट का क्या हो रहा है, आपको लॉस हो रहा है, ये आपका सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन दे रखा है कि by selling seventy two articles a loss equal to the selling price of eight articles was incurred, what is the loss percentage. देखो इसमें क्या दे रखा है आपको कि जो उसको जो लॉस हो रहा है, यानी कि उसको जो क्या हो रहा है, लॉस हो रहा है, लॉस हो रहा है, वो किसके इक्वल है, तो आप बोलोगे सेलिंग प्राइस के इक्वल है। यानी कि लॉस क्या होता है, देखो लॉस, लॉस क्या होता है, तो आप बोलोगे लॉस जो होता है सीपी माइनस क्या होता है, एसपी, यही तो होता है लॉस आपका। उसने क्या बोला कि जो लॉस है, लॉस वो सेलिंग प्राइस के एट के इक्वल होता है, यानी कि एट इंटू में एसपी, यही बोला गया है। यहाँ पर देखो जो लॉस हो रहा है, loss equal to the selling price of eight articles was incurred, ये हो गया बराबर।
लेकिन उसने क्या बोला कि उसको कितने का बेचा जा रहा है, 72 का। तो आप बोलोगे 72, ये आपका आ गया सी पी माइनस में एस पी। यहाँ से आप निकालोगे 8 इंटू में एस पी बराबर कितना आ जाएगा, 72 सी पी माइनस में 72 एस पी, ये आ गया। अगर आप इसको देखो सी पी वाले एस पी वाले को इधर ले आओ, यानी कि इधर आप ले के आओ तो कितना आ जाएगा, 80 एस पी बराबर कितना हो जाएगा, 72 सी पी, ये हो गया। आपसे क्या पूछा जा रहा है, आपसे पूछा जा रहा है कि भाई loss, what is the loss, कितने का लॉस होगा। तो आप यहाँ से ले लो रेशियो, पहले इसको काट कट कर लो, ये कितने बार में कट रहा है, 8 से कर लो, ये कितना हो जाएगा 9, ये कितना हो जाएगा 10, कट कर लिया। यानी कि आप जो है एस पी अपॉन में सी पी का रेशियो कितना आ जाएगा, 9 अपॉन में 10। यानी कि देखो आपने कोई चीज़ खरीदी है 10 का, उसको कितने का बेच रहे हो, 9 का आप बेच रहे हो, तो कितने का घाटा हो रहा है, आप बोलना 1 का घाटा हो रहा है। कितने का लॉस हो रहा है, 1 का, 1 का लॉस हो रहा है कितने पर, 10 पर, इंटू में 100 परसेंटेज। तो ये 0 से 0 कट हो गया, तो इसका राइट आंसर क्या होगा आपका, ऑप्शन बी क्या है, 10% का उसको क्या हो रहा है, घाटा हो रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन आपको दे रखा है कि a person sold an article at a loss of 8%, यानी जो एक पर्सन है उसको कितने का लॉस हो रहा है, 8% का लॉस हो रहा है। Had he sold it at a gain of साढ़े दस percent, ten point, ten point five percent, he would have receive thirty seven more. What is the cost price of the article. अच्छा मुझे बताओ आप, कॉस्ट प्राइस, कॉस्ट प्राइस अपने आप में कितना परसेंटेज, परसेंटेज होता है, कॉस्ट प्राइस आपका होता है अपने आप में कितना होता है, 100%। कॉस्ट प्राइस आपका, आपका आ गया 100%, ठीक है। यानी पहले उसको कितने का हो रहा है, पहले कितने का लॉस हो रहा है, 8% का, फिर कितने का फायदा हो रहा है, कितने का फायदा हो रहा है, साढ़े दस परसेंट का फायदा हो रहा है। लेकिन इन दोनों के कॉम्बिनेशन से उसको मतलब कि, मतलब कि नंबर्स में, नंबर्स में कितना फायदा हो रहा है, 37 रुपये का ज़्यादा फायदा हो रहा है। देखो मैं आपको एक कंसेप्ट समझाऊंगा फिर इस सवाल को करेंगे। देखो अगर जब भी इस टाइप के सवाल में मोर लेस इस तरीके से होगा, तो अगर आपका प्रॉफिट हो रहा है, क्या हो रहा है, प्रॉफिट हो रहा है, प्रॉफिट और प्रॉफिट भी हो रहा है, साथ में क्या हो रहा है, प्लस में क्या हो रहा है, लॉस हो रहा है। तो प्रॉफिट भी हो रहा है और क्या हो रहा है आपका, लॉस हो रहा है। तो इस कंडीशन में, इस कंडीशन में यानी प्रॉफिट और लॉस, प्रॉफिट या लॉस, प्रॉफिट और लॉस के कंडीशन में आप क्या करोगे, इन दोनों को क्या कर दोगे, प्लस। अगर सेम सेम चीज़ हो रहा है, प्रॉफिट हो रहा है, प्रॉफिट हो रहा है, इधर भी क्या हो रहा है, दूसरे बार भी क्या हो रहा है, प्रॉफिट हो रहा है। तो इस कंडीशन में आप क्या करोगे, माइनस। यानी कहने का मतलब क्या है कि अगर प्रॉफिट लॉस है या लॉस प्रॉफिट है तो आप क्या करोगे, प्लस करोगे। प्रॉफिट प्रॉफिट तो क्या होगा, माइनस, या लॉस लॉस होगा तो क्या करोगे आप, माइनस करोगे। तो यहाँ पर क्या हो रहा है इस कंडीशन में, कब हो रहा है, लॉस हो रहा है, मतलब लॉस हो रहा है, फिर क्या हो रहा है, प्रॉफिट हो रहा है। यानी आठ परसेंट का लॉस लॉस हो रहा है, फिर कितने का हो रहा है, साढ़े दस परसेंट का क्या हो रहा है, प्रॉफिट। यानी आठ और साढ़े दस कितना हो गया, अट्ठारह परसेंट, साढ़े अट्ठारह। यानी साढ़े अट्ठारह परसेंट की वैल्यू आपको कितना दे रखा है, थर्टी सेवन, थर्टी सेवन दे रखा है। यहाँ से आप एक परसेंट की वैल्यू कितना आ गया, ये सीधा सीधा दो बार में कटा है। देखो साढ़े अट्ठारह को आप दो से करोगे, यानी कैसे पता लगा, देखो अट्ठारह, भाई अट्ठारह को दो से मल्टी, अट्ठारह को करोगे तो कितना आ जाएगा, अट्ठारह दूना कितना होगा, छत्तीस, छत्तीस हो गया। और ये कितना है, फाइव, मतलब कि फाइव है, यानी कि सीधा सीधा एक, यानी सीधा सीधा कितना आ गया, आप दो बार में कट रहा है, यानी एक परसेंट की वैल्यू कितना है, दो है। आपसे पूछा गया कि हंड्रेड परसेंट की वैल्यू क्या होगी, तो हंड्रेड परसेंटेज की वैल्यू कितनी, इंटू में टू, यानी एक परसेंटेज की वैल्यू कितना है, दो है, तो हंड्रेड परसेंटेज की वैल्यू कितना होगा, हंड्रेड परसेंट इंटू में टू। ये इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, टू हंड्रेड। ऑप्शन आप देखो, ऑप्शन आपका ए क्या है, राइट आंसर है। Next question, next question, A purchase two articles for two hundred, यानी एक आर्टिकल को कितने में, टू हंड्रेड में, दूसरे आर्टिकल को कितने में, कितने में, थ्री हंड्रेड में, respectively, and sold at a gain of, कितने का बेच रहा है वो, पाँच परसेंट गेन पर पहले आर्टिकल को, दूसरे आर्टिकल को कितने में, दस परसेंट के गेन पर बेच रहा है। What was the his overall gain, उसको ओवरऑल क्या हो रहा है, गेन हो रहा है, गेन हो रहा है। आपसे पूछा जाएगा अभी ओवरऑल गेन परसेंटेज कितना होगा। देखो इस सवाल को मैं पहले आपको बेसिक से समझाऊंगा, फिर जल्दी कैसे करना है वो भी बताऊंगा। देखो बेसिक से कैसे करना है, देखो यानी कि पहले जो आर्टिकल है दो सौ और एक का है तीन सौ, ये दे रखा है, यानी पहले पर कितने का प्रॉफिट हो रहा है, गेन कितने का हो रहा है, पाँच परसेंट, यानी आप दो सौ का पाँच परसेंट निकालोगे, दो सौ, दो सौ का पाँच परसेंट कितना होगा, देखो सीधा सीधा कट गया, कितना आ गया दस, यानी पहले आर्टिकल पे दस रुपये का फायदा हो रहा है, दूसरे पर, दूसरे जो आर्टिकल है उस पर कितना फायदा हो रहा है, दस परसेंट का, दस परसेंट, यानी कि तीन सौ का दस परसेंट कितना होगा, सीधा सीधा कितना आ गया तीस, यानी ओवरऑल कितने का फायदा हो रहा है, ओवरऑल आपको क्या निकालना, ओवरऑल परसेंटेज निकालना है, ओवरऑल परसेंटेज। तो ओवरऑल परसेंट आप कैसे निकालोगे भाई, कितने का फायदा हो रहा है, यानी प्रॉफिट कितने का हो रहा है, दस, पहले दस हो रहा है, फिर कितना तीस, यानी कितने हो गए चालीस, चालीस कितने आए, कितने पर सीपी अपॉन में क्या आ गया सीपी, दो सौ और तीन सौ, यानी पाँच सौ इंटू में कितना आ गया हंड्रेड परसेंटेज, ये आ गया। आप यहाँ से देखोगे तो ये डबल जीरो से क्या होगा, डबल जीरो कट गया, सीधा सीधा ओवरऑल क्या हो रहा है, ओवरऑल आठ परसेंट का क्या हो रहा है उसको फायदा हो रहा है। ऑप्शन कौन सा सही है, आप बोलोगे ऑप्शन सीधा सीधा सही है, option D is the right answer.
नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन आपको दे रखा है कि a man, a man losses 20% by selling an article for 96, for what amount should he have sold the article to gain 15%। यानी एक आदमी को क्या हो रहा है कि 20% क्या का क्या हो रहा है, उसको लॉस हो रहा है। कब? जब वो उस आर्टिकल को 96 रुपए में बेच रहा है। लेकिन आपसे पूछा गया है कि उस आर्टिकल को कितने में बेचा जाए, उसको कितने में बेचा जाए, सेल किया जाए, ताकि उसको 15% का क्या हो, फायदा हो। देखो 20% की वैल्यू कितनी होती है, 20%, 20% की वैल्यू होती है एक बटे में पाँच, यानी लॉस हो रहा है, लॉस हो रहा है मतलब कि माइनस, यानी कि 5 रेशियो सीपी कितना आ गया, सीपी आपका 5 हो गया, एसपी कितना हो गया, यानी आपका सीपी कितना है 5 है, उस पर एक का क्या हो रहा है, लॉस हो रहा है, तो कितने का आप बेचोगे, आप बोलोगे 4 रेशियो, एसपी कितना आ गया 4 रेशियो। उसके बाद क्या दे रखा है सेलिंग प्राइस, यानी कि 4 रेशियो की वैल्यू कितनी है 96। कितने बार में कटेगा, सीधा सीधा आप देखोगे फोर वन फोर टू जा एट, टू हो गया, और ये आपका कितना हो गया 24, यानी कि एक रेशियो की वैल्यू 24, तो 5 रेशियो की वैल्यू कितनी होगी इंटू में 24। अब देखो इसको मल्टीप्लाई कैसे, बहुत जल्दी कैसे करना है, देखो मल्टीप्लाई आप ऐसे कर लो सीधा सीधा कि देखो सबसे पहले आप मल्टीप्लाई करो इसको 20, यानी कि कितना आ जाएगा देखो, या, यानी कि पाँच चौक बीस, बीस हो गया, हासिल कितना हो गया, कैरी कितना हो गया 2, फिर आपका कितना है 10 2 12, यानी 120, यानी कि सीपी कितना आ गया 120 आ गया आपका सीपी, ठीक है, ये हो गया, ये तो आ गया इस तरीके से। फिर आपको कितना फायदा कितना लेना है, 15% का क्या चाहिए आपको फायदा, 15%, 15% की वैल्यू होती है आपकी तीन बटे में बीस, यानी फायदा, यानी सीपी आपका 20 रेशियो है, आपको कितने का फायदा हो रहा है, कितने का प्रॉफिट हो रहा है, 3 का, तो आप उसको बेचोगे कितने में, तो आप बोलना 23, यानी कि 23 रेशियो में आप इसको क्या करोगे, बेचोगे। यानी आपको ये देखो सीपी कितना 120, यानी इसकी वैल्यू कितना दे रखा है, इसकी वैल्यू आपको दे रखा है 120, एक, एक मिनट, इसकी वैल्यू दे रखा है आपको, यानी कि 20 रेशियो की वैल्यू कितनी है, देखो आपके अकॉर्डिंग रेशियो के अकॉर्डिंग कितना है सीपी 20 रेशियो, लेकिन ओरिजिनल वैल्यू इसकी कितनी आई है सीपी 120, ये सीधा सीधा 120 कितने बार में कटेगा, 6 बार में। तो यहाँ से आप इसको निकालने के लिए एक रेशियो की वैल्यू कितना आ गया 6, तो 26, 23 रेशियो की वैल्यू कितना आ गया इंटू में 6। देखो यानी कि सीधा सीधा कट रहा है 8, यानी लास्ट में क्या आ रहा 8 आना चाहिए, यूनिट डिजिट क्या होगा 8, ये आपका ये आंसर हो गया। Thank you for watching, please like and subscribe for New Lakshya Academy. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।